Hey there guys, thank you so much for tuning in. मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूँ आपका आज के वीडियो में। कंपेयर करने वाले हैं इन दो बाइक्स को, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, एक है हंटर, दूसरी है अपनी Classic350. दोनों Royal Enfield की है, लेकिन कंपटीशन है ये खुद के लिए ही। और काफ़ी लोग कंफ्यूजन में भी रहते हैं कौन सी ख़रीदनी चाहिए, तो आज देखते हैं क्या क्या बेसिक डिफरेंसेस है। चला के देखेंगे हंटर को, क्योंकि इसको तो अपन चलाते ही रहते हैं। तो ऐसी कुछ दिखती है हंटर, इसका साइड प्रोफाइल, ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है और इसमें भी जो है हेडलाइट हेलोजन ही है। तो एक बार इसको पास खड़ी करके देखते हैं और जो मेजर डिफरेंसेस हैं वो स्पॉट करने का ट्राई करते हैं। तो ये फ्रंट से आप डिफरेंस स्पॉट कर पाएंगे। क्लासिक जो है थोड़ी सी हैवी लगती है और ये थोड़ी लाइट लगती है और बॉडी वेट में भी थोड़ी कम है, तो ट्रैफिक में इसको फ्लिकर करना थोड़ा सा इजी रहेगा। इसको पहली बार देखेंगे तभी आपको समझ में आ जाएगा। दूसरी है इसकी सीट, देखें तो इसकी सिंगल पीस में है और इसकी आएगी स्प्लिट सीट। हालांकि ये मैंने चला के देखी है, कंफर्टेबल बहुत है ये। इसको देख के आप समझ सकते हैं इसकी कुशनिंग जो है अच्छी कुशनिंग है इसकी। दूसरा डिफरेंस अपन साइड से देखेंगे तो ये है इसका एग्जॉस्ट, उसके comparison में थोड़ा छोटा है और इसकी आवाज़ भी काफ़ी एग्रेसिव है। तो मेन इसके और डिफरेंस अगर बात करें अपन तो इसका मीटर कुछ ऐसा दिखेगा, डिजिटल एनालॉग। और बात करें इसकी तो ये इस एक कंसोल के अंदर ही इंटीग्रेटेड है एनालॉग और डिजिटल, जिसमें आपको trip, time, fuel gauge, odometer सारा कुछ मिल जाता है। अच्छा है ये, काफ़ी अच्छा दिखता है। तो ये हो गया इसका मीटर कंसोल। बात करें इसके व्हील्स की तो ये है 19 इंच 100 सेक्शन का फ्रंट, इसमें मिलेगा आपको 110 mm का 17 इंच का व्हील। पीछे की बात करें तो 18 इंच का 120 सेक्शन, इसमें मिलेगा आपको 140 सेक्शन का 17 इंच। अब बात करते हैं इसके ब्रेक्स की, तो ब्रेक जो सेटअप है इन दोनों के अंदर सेम है, जो कि थर्ट ये 300 mm का डिस्क है विद ABS, कैलिपर है जो दो पिस्टन वाला है, सेम सेटअप इसके अंदर है, थ्री हंड्रेड एम एम दो पिस्टन का कैलिपर। और बात करें पीछे के ब्रेक की तो इसमें आपको ब्रेक कुछ ऐसा दिखेगा, ये भी दो सत्तर एम एम का है और इसमें भी आपको टू सेवेंटी एम एम का डिस्क ही मिलेगा। हालांकि इनके ए बी एस में थोड़ा सा मुझे फ़र्क दिखा, वो मैं इसको जब हंटर को चला के दिखाऊंगा उसमें आपको बता दूंगा। इंजन दोनों का सेम है, 350 सीसी का जे सीरीज़ 20 बी एच पी, और साउंड थोड़ी अलग है ऑब्वियसली एग्जॉस्ट के कारण। तो ये हो गई इसकी बात। और सीट हाइट की बात करें तो मुझे लगभग सेम ही लगी, इसकी थोड़ी सी थोड़ी सी ज़्यादा लगी मुझे, पता नहीं क्यों, लेकिन सीटिंग कंफर्टेबल है दोनों दोनों गाड़ियों की। ये जो कलर है ये मैट में आता है और उसमें भी मैट कलर है जो डार्क एडिशन के हैं, तो इसमें भी आपको मैट कलर मिल जाएंगे। और इसकी जो है हेडलाइट एलईडी है, इसमें आपको हेलोजन सेटअप मिलता है। टेल लाइट की बात करें तो दोनों की राउंड है इसमें, और इसमें इसकी टेल लाइट का सेटअप थोड़ा सा ऊपर मिलता है सीट के जस्ट नीचे। अब सीट की मैं बात कर रहा हूँ तो इसमें जो है थोड़ा सा फ्लैट है, ये हल्की सी पीछे से उठी हुई दिखेगी सीट, तो ये फ़र्क है। बैक रेस्ट मैंने इसमें अलग से लगवाया है, इसमें भी लगवा सकते हैं, एसेसरी royal Enfield ने दी हुई है तो इसमें भी लगवा सकते हैं। और वो सेफ़ इसलिए रहता है कि अगर आपके घर में बच्चे हैं, कोई बुज़ुर्ग महिलाओं को आप बैठाएंगे तो उनके लिए थोड़ा ठीक रहता है। तो ऐसा कुछ सीट का सेटअप है। और बात करें रेयर व्यू मिरर की तो इसमें कंपनी जो देती है वो है राउंड में है ये, और प्लास्टिक आप देख सकते हैं, जबकि इसमें अगर देखेंगे तो आपको क्रोम दिखेगा। है राउंड, यू यूजेबल है, सिटी में चला के देखा है मैंने, 70 की स्पीड तक तो ठीक है, उसके बाद वाइब्रेट करते हैं। इसमें अपन अभी चला के देख लेंगे। बात करेंगे हैंडल बार की, तो हैंडल बार इसका थोड़ा सा उठा हुआ है, अपराइट पोजीशन है, इसका हैंडल बार फ्लैट है और थोड़ा सा एग्रेसिव स्टांस देता है जब आप इसको राइड कर रहे होते हैं। बात करते हैं फुट पैक्स की, तो फुट पैक्स इसके फॉरवर्ड सेट हैं। आपके जो लेग्स होते हैं, नीज़ होती है, वो रिलैक्स रहती है। बात करें इसकी तो इसमें थोड़े से रेयर सेट हैं, आप देख सकते हैं, इसमें थोड़े से रेयर सेट हैं तो एग्रेसिव स्टांस देता है और नीज़ आपकी थोड़ी सी मुड़ी हुई रहती है।
ये रहा रेयर का फुट पैक और ये इसका कंफर्ट की बात करें तो लॉन्ग राइड के हिसाब से मुझे ये वाली क्लासिक थोड़ी सी ज़्यादा लगी, क्योंकि मेरे नी में इंजरी हुई भी है और इन केस अगर आपके भी किसी तरह की इंजरी है पैर में तो ये आपको लॉन्ग राइड में ज़्यादा ठीक लगेगी बजाय इसके। तो ये यहाँ से दोनों कुछ ऐसी दिखती है। अब मैं एक बार हंटर को चला के देखता हूँ और ब्रेक्स का जो मैंने आपको मेंशन किया था वो दिखाता हूँ मैं। हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया था कि इस क्लासिक में सिर्फ डार्क एडिशन के अंदर अलॉयज़ मिलते हैं, जबकि आपको इसमें जो 17 इंच के व्हील्स मिल रहे हैं फ्रंट और रेयर दोनों ही अलॉय मिलते हैं। इसमें एक बेस मॉडल और आता है इसका, उसके अंदर आपको नहीं मिलेंगे। बाकी आपको जो दो वेरिएंट है बेस के अलावा उनमें आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे बाय डिफ़ॉल्ट। तो उसमें फ़ायदा ये है कि आपको इसके अंदर एक्स्ट्रा अठारह से उन्नीस हज़ार का खर्चा लग जाएगा व्हील्स और टायर्स के लिए, क्योंकि ये जो टायर्स हैं वो हैं ट्यूब वाले और आपको ट्यूबलेस डलवाने पड़ेंगे इसमें। तो गाइज़ एक बार इन दोनों का एग्जॉस्ट नोट देख लेते हैं कितना फ़र्क आता है। तो ऐसा कुछ साउंड है हंटर का, एग्जॉस्ट छोटा है लेकिन पटाखे बड़े बड़े मार रहा है ये। तो ऐसा कुछ साउंड है क्लासिक का। तो भाइयों ब्रेक टेस्ट कर लिया है और ये बात पक्की है कि इसके ब्रेक्स हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं एज़ कंपेयर टू क्लासिक। तो गाइस जब मैंने इस बाइक को चला के देखा तो एक बड़ा डिफरेंस जो मुझे नज़र आया वो था राइडिंग पोजीशन का, क्योंकि इसका जो हैंडल बार है तो वो थोड़ा सा फॉरवर्ड सेट है, फ्लैट है तो और थोड़ा चौड़ा भी है, तो उसको हैंडल करना थोड़ा सा इजी हो जाता है। और बाइक बहुत स्मूथ है, इंजन रिस्पॉन्स है वो दोनों बाइक्स का बहुत अच्छा है और बात की जाए अगर स्टांस की तो इसमें वही जो मैंने बताया था, थोड़े से फुट पैक्स इसके रेयर सेट हैं, तो इसको चलाने का अलग ही मज़ा है। जो दोनों रेयर व्यू मिरर है वो भी अच्छे से काम कर रहे हैं। अगर आप लॉन्ग राइड पे नहीं जा रहे हैं तो आपको चेंज करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा सा भगा के देखा था और इसे जो है तेज़ चलाने का मज़ा भी आता है। और वहीं अगर आप क्लासिक को चलाएंगे तो क्लासिक ज़्यादा उन लोगों को पसंद आएगी जो आराम से चलना पसंद करते हैं। तो ये एक बड़ा डिफरेंस है बाइक के, दोनों बाइक्स के जो फील है चलाने का उसके अंदर। तो ये कुछ मेरी छोटी सी राइड थी इस बाइक को चलाने की, और बाइक को मैंने थोड़ा सा चला के देखा और ट्राई किया समझाने का कि दोनों में डिफरेंस आप लोगों को समझा सकूं। माइक जो है वो मैं अटैच करना भूल गया था क्योंकि गोप्रो की आदत नहीं है मुझे अब इतनी, नेक्स्ट टाइम से दिमाग में रहेगा मेरे अब। तो गाइज़ ये था दोनों का comparison. मैंने ट्राई किया कि आप लोगों को हेल्प मिले, अगर डिसाइड करने जा रहे हो, दोनों में कंफ्यूजन हो रहा है तो आप एक बाइक डिसाइड कर पाओ। So this was it. Comment section में आप बता देना वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, राइड सेफ।